दोस्तों, gobar ke uple कंटे या चिपरी बोलते हैं, इसे जैविक खाद शक्तिशाली पावरफुल इस प्रकार से कैसे बनाएंगे और आप अपने पेड़ पौधों पर इसको देंगे, किस पेड़ पौधों पर आपको कैसे देना है वो भी जानकारियाँ बताई गई है। फल वर्गीय फसल, सब्जी वर्गीय फसल, फूल वर्गीय फसलों पर और अनाज वर्गीय फसलों पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किस प्रकार से आप इस कंटे को डिकम्पोस्ट करके और organic khad बना करके आप अपने इस्तेमाल में ले सकते हैं, उसकी सारी जानकारियाँ आपको इस video में मिलेगी। channel पर pahli bar Aaye Hain To channel ko subscribe करके और video को like कर दे, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन भी अपना ऑन कर ले। तो चलिए doston video start करते हैं। तो doston जैविक खाद बनाने के लिए मैं बाल्टी में पानी लिया हूँ। ये देख रहे हैं, ये पानी जो है आठ लीटर में लिया हूँ। मीडियम साइज चार कंटे जो है, जिसे उपले भी बोलते हैं और कहीं-कहीं पर इसे छेना भी बोलते हैं और चिपड़ी भी इसे बोला जाता है। तो इसको ले करके उस पानी में मैं इसको डाल दिया हूँ और पूरी तरह से इसको मैं डुबो दूंगा इसमें, ताकि थोड़ा सा भी इसका हिस्सा जो है वो बाहर ना रह सके। तो देख रहे हैं कि मैं इस प्रकार से दाबने के बाद में ये नीचे से हिट कर रहा है, ऊपर की तरफ आने की कोशिश कर रहा है। तो उसके लिए मैं ईंट इस प्रकार से एक रख दूंगा और फिर इस प्रकार से ईंट रखने के बाद और इसको जो होते हैं कि पूरे जब डूब जाएगी, सारे पानी के अंदर चला जाएगा, तो इसको मैं एक ढक्कन ले करके इस प्रकार से ढक दूंगा। और इस प्रकार से ढक्कन को ढकने के बाद इसको अड़तालीस घंटे के लिए छोड़ दे। अड़तालीस घंटे देख रहे हैं कि अब हो चुका है। तो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो ईंट होता है इसको पहले मैं इसमें से निकाल देता हूँ। तो देख रहे हैं कि इसका कलर किस प्रकार का हो गया है, बिल्कुल जो है ये गाढ़ा कलर हो गया है। और इसमें से जो भी जो उपले था रखा हुआ था मैं उस सभी को निकाल लूँगा। तो doston आप हमें कमेंट करके ये बताएं कि आपके वहाँ पर इस उपले को क्या कहा जाता है, कंटे कहा जाता है या उपले कहा जाता है या चिपरी कहा जाता है या गोईठा या छेना कहा जाता है, वो ज़रूर कमेंट करके आप हमें बताएं। तो देख रहे हैं कि इस प्रकार से सभी कंटे या उपले को निकाल करके मैं बाहर इस प्रकार से रख दूंगा। और ये जो लिक्विड बचा है तो आप इसको डायरेक्ट जो पेड़ पौधे होते हैं उसमें डाल सकते हैं फिफ्टी परसेंट पानी मिला के। और ये जो देख रहे हैं कि उपले बचा हुआ है, जो भीगा हुआ है, इसी का डिकम्पोस्ट करके मैं जो खाद बनाने जा रहा हूँ, organic khad जो बनाऊँगा पावरफुल, वो इसी छेना का या गोईठा जो होता है उसका जो होता है कि मैं मिक्स करके बिल्कुल भुरभुरी बना लेता हूँ। और इसमें देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा इसमें फाइबर है, तो सभी को मैं मिला करके और मिक्स कर लूँगा।
और जो भी होगा दानेदार वाला वो सभी को मिला करके भुरभुरी बना लूँगा। और इस प्रकार से इसको बनाने के बाद जब तैयार हो जाता है तब इसमें हम क्या करेंगे, जो देख रहे हैं कि पानी बच के इसको साइड कर देते हैं। अब इसमें हम खेत का मिट्टी लेंगे, आप चाहे तो जो गार्डन का मिट्टी होता है वो भी ले सकते हैं। तो जो gobarkikhad है उसके हिसाब से 10% मैं इसमें मिट्टी लूँगा, क्योंकि मिट्टी में बैक्टीरिया का मात्रा ज़्यादा पाया जाता है, इसलिए इसको डीकम्पोस्ट करने में बहुत ही फास्ट जो होगा कि डीकम्पोस्ट करने में ये मदद करेगी और खाद भी अच्छे से बन करके तैयार होगा। तो 10% इसमें मैं सोयल ले लिया हूँ और इसमें 5% में बालू जिसे बोलते हैं, जो देख रहे हैं रेता बोलते हैं, वो मैं लिया हूँ। तो 5% अब इसमें रेता मिला दे, ऐसे कर कर के पूरे में मैं रख लेता हूँ पहले। और चलिए मैं इसको साइड कर देता हूँ और ऐसे कर कर के बिखेर के और अपने हाथों से और इस सभी को मिक्स कर ले। तो ऐसे करके जितने भी सारे इसमें पोषक तत्व है वो सभी मिक्स हो जाएंगे। और जो इसके बाद जो तैयार होगा इसमें जो भी जैसे कि फास्फोरस की मात्रा और पोटास का जो मात्रा होता है इसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि आपके पौधों के लिए बहुत ही कारगर साबित होगा। तो इस प्रकार से जब ये तैयार हो जाता है तो देख ले कि अगर ये ड्राई सा लग रहा है सूखा सूखा, तो जो डीकम्पोस्ट के पानी आप निकाले होते हैं, जो चिपरी को किए होते हैं, उसको इस प्रकार से थोड़ा सा पानी डाल करके इसको गीला कर दे ताकि इसमें नमी रहे, क्योंकि नमी रहेगा तभी ये डिकम्पोस्ट फास्ट करेगी। और इस प्रकार से फिर पानी को पूरी तरह से पूरे खादों में इस प्रकार से जो होते हैं कि मिला दे। और ऐसे मिलाने के बाद जो होते हैं कि इसको दबा करके रख दे, ऐसे बराबर करा करके और ऐसे दबा दे ताकि इसके अंदर जो होगा कि नमी बना रहेगा। और ऐसे दबाने के बाद जो होते हैं कि दोस्तों इसको फिर ढक करके और 25 दिनों के लिए आप इसे छोड़ दें। 20 दिन जब हो जाता है तो बीच में एक बार निकाल करके चेक करते रहे और ऐसे करके देख रहे हैं कि ये 25 दिन जब हो गया है तो कुछ इस प्रकार से जो होता है कि ये खाद बन करके तैयार हो गया है। तो 20 दिन के बाद जो होता है कि 5 दिन जो बचा रहता है तो वो 5 दिन में जो होता है कि आपको डेली बेसिस पे जो होगा इसको दिन में कम से कम एक बार इसको मिला दे, ताकि इसके अंदर का जो भी जो होता है कि फाइबर होगा या गुठली बना होगा वो कुछ इस प्रकार से भुरभुरी बन जाता है, जो बाकी बचा रहता है। वैसे ये जैसे 20 दिन आप छोड़ देते हैं इसको तो ये पूरे जो होता है कि भुरभुरी इस प्रकार से खाद बन करके ये तैयार हो गया होता है। बाकी जो बचा रहता है वो 5 दिनों में आपको पूरी बिल्कुल जो होता है कि ड्राई हो जाने के बाद आप इसको छिड़काव विधि में इस्तेमाल करने के लिए यानी छींट करके इस्तेमाल करने के लिए तैयार कर सकते हैं। उस 5 दिनों में और बेटर और ड्राई इस प्रकार से बना सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है। तो जैसे वेल वाली फसल है यानी लत्तर वाले जो फसल होता है उसके जड़ में इस प्रकार से जो होता है मिट्टी को भुरभुरी बना दे और मिट्टी भुरभुरी बन जाने के बाद उस खाद को ऐसे डाल करके जो खाद आप बनाए हैं उसको इस प्रकार से डाल करके और फिर इसके बाद क्या करें, आप इसको मिट्टी से जो होता है कि इसको ढक दे। तो देखें कि अगर पौधा 10 फीट से ज़्यादा का है तो 250 ग्राम रखें, अगर 10 फीट से कम का है तो डेढ़ से सौ ग्राम से डेढ़ सौ ग्राम रख सकते हैं। और उसको इस प्रकार से जो होता है कि आप मिट्टी से फिर दबा दे, ऐसे कर कर के ढक दे खाद को। और फिर उसके बाद जो होता है कि इस पर आप पानी जो होते हैं कि वो दे देंगे। तो जो इसके अंदर मैं जो देख रहे हैं कि मैं पानी लिया हूँ, तो आप चाहे तो जो लिक्विड फर्टिलाइज़र वाला पानी है वो भी दे सकते हैं, या आप चाहे तो नॉर्मल पानी जो होता है वो भी दे सकते हैं, तो वो ऑब्जॉर्ब ढंग से हो जाता है। इसी प्रकार से आप मिर्ची में भी दे सकते हैं। और कटहल है या लीची है तो उसमें भी अगर आप फर्टिगेशन करते हैं तो उसके जड़ में जो होता है इस प्रकार से कुछ दे सकते हैं। या आम का पौधा है या अमरूद का पौधा है या फल वर्गीय कोई सा भी पौधा का अगर आप फर्टिगेशन करते हैं तो उसको नीचे इस प्रकार से दे करके और फिर उसके बाद मिट्टी से ऐसे ढक करके और उसके ऊपर पानी दे दे। अनाज वर्गीय फसलों के लिए जिस समय आप उसका खेती करते हैं उस समय मिट्टी में इसको मिलाए तो ज़्यादा बेटर होता है। या किसी भी फसल को रोपाई या बुआई कर रहे हैं तो उसको मिट्टी में मिलाते हैं तो अधिक फ़ायदा उससे मिलती है। अगर पौधा में देते हैं तो तना मोट होता है, मोटा होता है, मजबूत होता है और हरा भरा रहता है। क्वालिटी और क्वांटिटी में फ़र्क आपको देखने को अवश्य मिलेगी।